So hello SoSE learners, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ things Moving Things, People and Ideas. आज मैं इस चैप्टर के बारे में बताऊंगा आपको और इसका सेकंड पार्ट आपको आज मैं पढ़ाने वाला हूं, तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है वीडियो, ठीक है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है, मैं फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, ये रहा सारा उसका मटेरियल, आप इसको भी पढ़ लीजिएगा, फर्स्ट पार्ट को भी आपको पढ़ना है, ठीक है, और ध्यान से पढ़ना है आपको, तो ध्यान रखना बेटा। आज मैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कराऊंगा जिसके अंदर force, force topic करवाऊंगा आपको, काफ़ी ज़्यादा आसान रहेगा और इंटरेस्टिंग रहेगा। वीडियो को एंड तक देखना है आपको, और फर्स्ट पार्ट तो ज़रूर देख लीजिए आप, ठीक है, और आपको ध्यान से देखना है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, force. Force की बात करें तो force आखिरकार होता क्या है। एक नॉर्मल सी भाषा में अगर मैं आपसे पूछूं कि force क्या होता है, अब आप मान लीजिए आप किसी कार को धक्का दे रहे हो, क्या कर रहे हो, अगर आप किसी कार को धक्का दे रहे हो, आप मान लीजिए कोई कार है, है ना, कोई भी, आ, मान लीजिए कोई भी कार है इस तरीके से, ठीक है, ये कार है, अगर आप इसको धक्का दे रहे हो या तो आप इसे रोक रहे हो, तो ये क्या है, ये एक force में ही आ जाती है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, डेफिनेशन में मैंने क्या लिख रखा है आपको, आपके लिए, द पुश और pull on an object with mass cause it, cause it to change its velocity. हाँ, यहाँ पर क्या बोला है, जब हम किसी पुल और पुश को तो देखो सिंपली force कहा जाता है, है ना, विद अ मास, मतलब किसी मास के साथ अगर हम पुश या पुल करते हैं और वेलोसिटी में चेंज आता है, क्या आता है, वेलोसिटी में चेंज आता है। वेलोसिटी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, तो आप है ना उस वाली वीडियो को देख लेना जिसमें वेलोसिटी, इसका जो आ, मतलब फर्स्ट पार्ट है ना, मैंने उसमें सारा कुछ एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर मोशन, ये रही स्पीड, वेलोसिटी, ये सब मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, तो आप है ना इसको आसानी से अच्छे से ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ लोगे तो आपको फर्स्ट पार्ट देखोगे तो सेकंड पार्ट अच्छे से और भी ज़्यादा समझ में आने वाला है आपको, ठीक है। तो वेलोसिटी चेंज हो जाती है जब भी force लगता है, तो pull, push and pull is called force. समझ में आ गया होगा ये आपको, ठीक है। अब बात करते हैं देखो force की, यहाँ एक होता है बैलेंस force, एक होता है अनबैलेंस force, ठीक है। एक बैलेंस force क्या होता है, देखो equal force from both the directions. अगर कोई भी दो डायरेक्शन से इक्वल force लग रहा है, मान लीजिए यहाँ से भी और यहाँ से भी, दोनों में ही क्या लग रहा है, इक्वल force लग रहा है, यहाँ पर क्या है, इक्वल force लग रहा है, तो हम क्या कहेंगे, ये एक बैलेंस force है। देखिए इसके एग्जाम्पल कैसे होंगे, जैसे कि मान लीजिए मैं अभी इस बिस्तर पर बैठा हुआ हूँ, ठीक है, अभी इस जगह पर मैं बैठा हुआ हूँ, तो क्या है, ना ही मैं नीचे जा रहा हूँ ना ही मैं ऊपर जा रहा हूँ, तो मैं क्या अपनी एक सेम जगह पर हूँ, मतलब मान लीजिए यहाँ पर है, है ना, ये जो यहाँ पर और यहाँ पर, अभी बीच और यहाँ पर दोनों में ही इस जगह पर क्या हो रहा है, सेम force लग रहा है, तो यहाँ पर ये कौन सा हो जाएगा, बैलेंस force हो जाएगा, है ना। ग्रेविटेशन, ग्रेविटी से आप समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए आप खड़े हुए हो तो वो क्या हो गया, एक gravitational force हो गया, और जिसमें क्या बैलेंस force है, मतलब दोनों तरफ से ही force इक्वल लगेगा। क्या लगेगा, दोनों तरफ से force इक्वल लगेगा, that is called बैलेंस फोर्स, ठीक है। अब हम बात करते हैं देखो अनबैलेंस फोर्स की। अनबैलेंस फोर्स क्या होगा, unequal force from both side. अगर मान लीजिए दोनों साइड से इनइक्वल फोर्स लगता है, आपने देखा होगा टग ऑफ बार, ठीक है, टग ऑफ बार आपने खेला है, टग ऑफ, टग ऑफ बार होता है जिसमें क्या होता है, एक रस्सी होती है, है ना, एक रस्सी होती है जिसमें और, अ, कुछ यहाँ पर लोग लगे हुए होते हैं इस तरीके से, उनके हाथ से ये रस्सी पकड़े हुए होते हैं, वो रस्सी को ऐसे करके, ठीक है, ये ऐसे करके हाथ से रस्सी पकड़े हुए होते हैं और यहाँ पर थोड़े बड़े-बड़े लोग बना देते हैं हम यहाँ पर, है ना, जो इस तरीके से रस्सी को पकड़े हुए हैं, ठीक है। अब ये इन्होंने रस्सी पकड़ रखी है तो क्या होगा, जाहिर सी बात है यहाँ पर लोग बाग ज़्यादा हैवी हैं तो क्या होगा, रस्सी इधर की तरफ जाएगी, है ना, मतलब कि अभी यहाँ पर इस जगह पर क्या हो रहा है, फोर्स इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पर क्या है, जब एक तरफ से फोर्स ज़्यादा लग जाए और क्या होगा, तो ये वेलोसिटी में आ जाएगा। तो ये समझ जाओ आप, इसी को हम क्या बोलेंगे, इम्बैलेंस फोर्स बोले, वो सॉरी अनबैलेंस फोर्स बोलेंगे। ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ फोर्स। अब देखिए फोर्स के टाइप्स कितने होते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ gravitational force. आखिर gravitational force होता क्या है, देखो all the object fall because of gravitational force of attraction exerted by the, by them, on them by the earth. मतलब क्या है, ये जो, अ, gravitational force है ना, ये किससे, अर्थ से लगता है हर एक ऑब्जेक्ट पर। कोई भी ऑब्जेक्ट फॉल हो रही है तो उसका कारण क्या है, gravitational force है। समझ में आया आपको? कोई भी ऑब्जेक्ट अगर फॉल हो रही है तो वो क्या है, उसका कारण क्या हो सकता है, gravitational force हो सकता है। अब मान लीजिए फ्री फॉल होता है, मान लो मैं इस पेन को ऐसे नीचे छोड़ूँगा तो ये किस वजह से नीचे आ रहा है, क्योंकि ये ग्रेविटी है, है ना। कोई भी चीज़ है, अगर हम भी यहाँ, मैं भी यहाँ बैठा हूँ, सिर्फ ग्रेविटी की वजह से ही बैठा हूँ, वरना तो ऐसे आसमान में उड़ रहा होता आराम से। <laughs> अब देखो acceleration due to gravity, free fall आपने सुना होगा। फ्री फॉल मतलब कि कोई भी चीज़ अगर जो कोई भी ऑब्जेक्ट नीचे गिरती है तो उसे फ्री फॉल बोलते हैं, है ना। तो यहाँ पर जो फ्री फॉल है उसको, sorry, acceleration due to gravity, इसको हम किससे डिनोट करते हैं, स्मॉल जी से। और स्मॉल जी की वैल्यू होती है 9.8 मीटर सेकेंड पर स्क्वायर, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। तो आप है ना इसकी वैल्यू को याद रख लेना, एग्जाम में ऑप्शन में आ सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको। अब देखिए यहाँ पर अ-, अगला जो टाइप है फोर्स का वो है the electrostatic force. Electrostatic force क्या होता है, देखिए आपने है ना देखा होगा कि अगर आप कभी अपना टोपा उतार रहे हो, है ना, सर पे आपने टोपी या टोपा पहन रखा है सर्दी में, और आप किसी कागज़ के ऊपर कर रखते हो तो वो सारे कागज़ उसके अंदर चले जाते हैं, कागज़ के टुकड़े, ठीक है। तो ये electrostatic force की वजह से होता है। अब मान लीजिए कोई, देखो an attractive, an attract, an attractive as well as repulsive, as well, as well as repulsive force caused by the electric charged charges particles. देखो यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रिक चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज जो पार्टिकल्स है ना, वो दो, दो होते हैं, एक होता है पॉजिटिव और एक होता है नेगेटिव, ठीक है। ये दो चार्जेस होते हैं, है ना, जिनकी वजह से क्या होता है बेटा, चीज़ें अट्रैक्ट होती हैं और रेपल होती हैं। रेपल और अट्रैक्शन का मतलब, अट्रैक्ट मतलब क्या होता है, दो चीज़ों का पास में आना। क्या होना, दो भी, दो ऑब्जेक्ट्स का पास में आना। और रिपल्सिव का मतलब होता है जब दो ऑब्जेक्ट्स क्या होती हैं, एक दूसरे से दूर जाती हैं, ठीक है। ये बात आप समझ समझ गए होंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है कि देखो इसमें वो देखो है ना, glass rod rubbed with silk cloth. अगर जो ग्लास रोड को आप सिल्क क्लोथ के साथ अगर रब करते हैं तो क्या होता है, ग्लास रोड क्या हो जाती है, उसके ऊपर पॉजिटिवली चार्जेस आ जाते हैं। क्या आ जाते हैं, पॉजिटिवली चार्जेस आ जाते हैं। ऐसे ही रबड़, देखो rubber rod, rubber rod rubbed with fur, अगर रबर रोड को फर से रब करते हैं तो उस रबर रोड पर क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज आ जाते हैं। देखो ऐसा होता क्या है, अब मान लीजिए आप है ना क्या करो, दो पाइप के, दो नहीं, हाँ एक पाइप का टुकड़ा ले लो, उसे बीच में से काट लो, ठीक है। मान लीजिए ये कोई पाइप का टुकड़ा है इस तरीके से, ठीक है। ये अरे ये तो ऐसा हो गया, हम्म मैं ज़रा ट्राई करता हूँ बन जाए तो, हम्म बन गया। अगर मैं इसको बीच में से काटता हूँ, ठीक है, ये बीच में से काटा, बीच में से काटने के बाद क्या किया मैंने, अपने सर से ऐसे करके रब कर लिया इसको दोनों तरफ से। अगर मैं इन दोनों दोनों कटे हुए पाइप को मिलाऊंगा ना तो रैपल करेंगे, एक दूसरे से दूर भागेंगे, क्योंकि देखो जो इनके है ना चार्जेस होंगे वो क्या है, सिमिलर हो जाएंगे। जैसे कि जो अगर जो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्जेस मिलते हैं तो वो क्या करेंगे, रैपल करेंगे। क्या करेंगे, है ना, रैपल करेंगे, ठीक है। और अगर पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज होंगे तो वो क्या करेंगे, अट्रैक्शन करेंगे। क्या करेंगे, अट्रैक्शन करेंगे, ठीक है। ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखिए क्या होता है magnetic force. अब magnetic force भी ऐसी होती है, ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। अब देखो इसमें क्या होता है, एक साउथ पोल होता है, एक इसमें नॉर्थ होता है, ठीक है। दो इसके पोल्स होते हैं जो कि सो नॉर्थ और साउथ, ठीक है। इसमें क्या बोला गया है, देखो अगर हम वही अगर साउथ साउथ को मिलाएंगे तो वो क्या करेगी, रेपल करेगी, ठीक है। अगर नॉर्थ साउथ को मिला देंगे तो वो क्या करेगी, अट्रैक्शन करेगी, ठीक है। ये भी बात आपको समझ में आ गई होगी, है ना। और इसका एक मैंगनीज नाम का काफ़ी पुराने ज़माने में है ना, वो अपनी बकरियों को चराने जा रहा था, तो चराते चराते क्या हुआ, उसकी जो लाठी थी, उसकी जो लाठी थी ना, उसके नीचे एक लोहे की वो लग रही थी, मेटल की, है ना। तो वो बार बार ऐसे करके वो टच करता उस पर, इस तरीके से टच कर करके चलता है ना उस पर पहाड़ों पे, तो एक बार उसकी वो चिपक जाती है लाठी, तो इस वजह से ही मैग्नेटिक मैग्नेट की खोज हो जाती है। उसके नाम पर मैग्नेट, मैग्नीज के नाम पर मैग्नेट नाम रख दिया जाता है, ठीक है। अब देखो Mechanical force, Mechanical force क्या होता है, देखो Mechanical force, इससे ही आपको समझ में लाना चाहिए कि a force that involves direct direct interaction between two things, मतलब direct interaction between two things, इसको क्या बोलेंगे, Mechanical force बोलेंगे। जब भी कोई दो थिंग्स क्या करती हैं, डायरेक्ट इंटरेक्शन करती हैं, तो उसे क्या बोलेंगे हम, Mechanical force बोलेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल में ह्यूमन, एनिमल और इंजन। ह्यूमन, एनिमल, इंजन। अब मान लीजिए कोई भी इंजन है, एक मैकेनिकली तो फोर्स हो गया है ना, ह्यूमन हो गया, वो दो थिंग्स अट्रैक्ट होती है आपस में, ठीक है। जब भी क्या करता है, उसे हम क्या बोलेंगे, Mechanical force बोलेंगे। ये बात समझ में आ गई होगी। centripetal force क्या होता है, आपने देखा है, आपने कभी लंगड़ घुमाया है, आपने कभी लंगड़ घुमाया हाथ में, मतलब ऐसे करके मान लीजिए आपके पास ये ऐसे करके आप घुमा रहे हैं उस लंगड़ को, यहाँ पर ये खड़ा है हमारा कोई भी स्टूडेंट, ठीक है, ऐसे ऐसे लर्नर खड़ा है और इसके हाथ में ये है लंगड़ यहाँ पर ऐसे, तो वो है ना उसको इसको घुमा रहा है तो वो इस तरीके से घूम रहा है ना, तो ये लंगड़ इस तरीके से घूम रहा है। तो क्या देखो, when a body moves along a circular path with uniform speed, क्या बोला, uniform speed, the magnitude of velocity remains the same. Magnitude है वो जो सेम रहता है, but its direction changes at every point, है ना। तो यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा क्या बोला है, जब कोई भी बॉडी सर्कुलर पाथ में घूमती है, मतलब कि सर्कुलर गोल गोल घूमती है ऐसे ऐसे करके, है ना, सर्कुलर पाथ में घूमती है, आप ये लंगड़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। और विद यूनिफॉर्म स्पीड, अपनी यूनिफॉर्म स्पीड में मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी क्या रहता है, वो सेम रहता है, रिमेन सेम रहता है। और क्या है, इट्स डायरेक्शन चेंज जो होती है वो किसमें, अ, वो हर एक पॉइंट पर चेंज होती है डायरेक्शन, ठीक है, मतलब हर एक पॉइंट पर डायरेक्शन चेंज होगी, वेलोसिटी सेम रहेगी, ठीक है, मैग्नीट्यूड इसका सेम रहेगा, ठीक है, यूनिफॉर्म मोशन रहेगी। ये वाली बात आपको समझ में आ गया होगा, centripetal force. और ये देखो आपको पता है centripetal force है ना, इसी की वजह से ही क्या होता है, हमारा जो, अ, पृथ्वी है, पृथ्वी के आसपास चंद्रमा घूम रहा है ना, वो इसी वजह से घूम रहा है, क्योंकि वो सेंटर से क्या कर रही है, इसे पुल कर रही है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब centrifugal force, centrifugal force क्या होता है, the apparent outward force on a mass when it is rotated, मतलब जब किसी भी ऑब्जेक्ट को रोटेट किया जाता है तो उस पर क्या होता है, आउटवर्ड force लगता है, क्या बाहर की तरफ force लगता है, ठीक है। तो उसे हम क्या बोलते हैं, centrifugal force बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल, हाँ centrifugal force बोलेंगे। देखो कुछ एग्जांपल्स कैसे हो जाएंगे, जैसे बाइक है ना, bike, bike making a turn, जब भी आप बाइक मोड़ते हैं तो क्या होता है, आप उधर की तरफ जाते हैं। और क्या, vehicle driving around a car, around a curve, मतलब क्या होता है जब भी आप कर्व लेते हैं तो क्या होता है, आप है ना एक आउटवर्ड की तरफ जाते हैं, क्या बाहर की तरफ। जब आप मान लीजिए आप बस में बैठे होंगे, बस जब मुड़ती है तो हम एकदम बस के गेट की तरफ ऐसे करके, खिड़की की तरफ ऐसे झुकने लग जाते हैं, क्या खिड़की की तरफ क्या करते हैं, झुकने लग जाते हैं। तो इसी को ही हम क्या बोल सकते हैं, vehicle driving around a curve. ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। centrifugal force की वजह से होता है ये। देखो आ-, अब जैसे कपड़ों का निचोड़ना भी होता है ना, वॉशिंग मशीन में ऐसे करके घूमती है वो, तो सारे कपड़े कहाँ साइड में चिपक जाते हैं उसके, है ना। तो ये क्या होता है, centrifugal force की वजह से होता है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पर इन दोनों के बीच में डिफरेंस की बात की जाए, centripetal force और centrifugal force, ठीक है, इन दोनों की बात की जाए, देखो it is the pull, it is the pull out towards the centre, ये क्या है, पुल होता है सेंटर की तरफ, ध्यान रखना। तो ये चीज़ें है ना आपको ध्यान रखनी है छोटी छोटी, जिससे कि आप एग्जाम में क्लिक कर सकें। अब देखो it is the I T, हाँ इट इज़ द आउटवर्ड, ये देखो ये, ये it is the outward push, ये क्या होता है सेंटर की तरफ, मतलब इनवर्ड होता है, ये इनवर्ड होता है, और ये क्या होता है, ये आउटवर्ड पुश होता है। We experience in the circular motion, circular motion में हम इसको एक्सपीरियंस करते हैं। और देखिए क्या है इसमें, अब क्या है, it is the real force, ये क्या, ये रियल force होता है, it is the imaginary force, ये इमेजिनरी force होता है, ठीक है, ये जो सेंट्रीपेटल, centrifugal force है। और देखो डायरेक्टेड, डायरेक्ट, हाँ directed towards the centre of the circle, जो सर्कल होता है उसके सेंटर पर इसका force होता है। अब क्या directed towards the centre of the, directed away, sorry directed away from the centre of the circle, मतलब क्या होता है सेंटर ऑफ द सर्कल से बाहर होता है इसका ये, है ना, मतलब यहाँ किनारे पर होता है, कहाँ पर होता है, किनारे पर। अब देखिए और क्या हो जाएगा इसमें, अब क्या it acts in both inertial and non inertial frame, ये इनर्शियल नॉन इनर्शियल फ्रेम में दोनों में एक्ट करता है, और ये सिर्फ किस में करता है, नॉन नॉन इनर्शियल फ्रेम में ये करता है रोटेशन, ठीक है। ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। तो ये था कुछ हमारा force के बारे में था। इसके बाद, इसके बाद मैं और भी आगे पार्ट्स लेके आऊँगा इसके, तो आपको ध्यान से उन्हें भी देखना है। कल आपकी वीडियो आ जाएगी दूसरे पार्ट की भी, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।